नमस्कार या उश्य शरूँ वेजी किचन में आप सभी का स्वागत है आशा करते हो आप सब अच्छे होंगे जह होली का तिहार आ रहा है तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक मेरी वाइटी सिस्टर सारीता जी तो उनकी रिक्वेस्ट में मैं वेसल के लड्डू बना रही पास तो फॉट रखा हुआ है भाजी आई हुए शादियों की और यह देखो दुबा इसी में मैं रख दूंगी ड़्डू बना करके यह मैं फेकती नहीं हूं डिबा तो बाद में फिकेगा भी है तो शादी की भाजी काफी रखी हुए है और अभोली की बना तो भी यह चीनी लेठें तो इसका फोटा क्यूक्कि एवी होती है लेकर चीनीगल को भूरा बनाएंगे तो जित्नी हाज़ ग्यों मारी चीनी होंगी उसका यी डबल बूरा बन जाता है इस लिए मैंने फुल भर कर राखंग लिए है तो इसमें जो क्यापसीटी होते हैं इसकी ज कुछ काजू लिए ड्राइफूट ऑप्शिनल है मर्ची आपकी फिलेन भी बना सकते हैं सिंपल भी बना सकते हैं मेरे पास ड्राइफूट अवेले पूर था तो मैं ड्राइफूट यूज करने तो पहले हम यह गोंद को फून लेंगे इस कणाई में में घी डाल दूंगी औ गूंद को फून लेंगे में पहले कूंद को फूलेंगे कि बाकि पच्छेवे घी में सब्संख कुल लेंगे अभी थोड़ा गी डाले कैवारा ऐसा और कि खराब हो जाता है तो बडंड के में कालस मिश्या निजाए बाकि आठे के लड़ू की तो खूए बात नहीं लेकि प्राउन में अच्छा लगता है कि अच्छ अच्छ आप अच्छ आप यहां में जाने जूच करें प्राथा कम लिया है और हमेंशाएं पीजों के लिए हैवितली के ख़ड़ाई दूच करने ताकि हमारा जलेना मैंने पूरी कोशिश की रही जलेना अच्छा गरम कलाई थी में घी डाल दिया और उसके बाद अब यह लो फ्लेम करते हैं अगर हाई फ्लेम रहती तो यह बहुत जल जाता और हमारा घी भी खराप जाता घी को हमें सुरक्षित रखना था ताकि में बेश जहार में बनाने चल्वजय वह ते हैं चाहे कम मनाओ मंसे जार बनाओ तो जोहार पर हम पर साथ पराथ में दूक्ना निवाल कि यह मैंने इसमें निकाल ले हैं और फूरा वरीज भी कर सकते हैं लेकिन हम मुझे आते हैं तो कभी अच्छा लगते हैं कि अच्छा मार्केट में इसीली मिल जाता है यह कोई फैशनी बननी है लेकिन बहुत यूस्फूल है मेरे को देखा होगा आपने कई वीडियो में यूस करते हैं अब देशन जून लेते हैं घी डाल करके इसमें थोड़ा मैं घी और डाल लूगी अब देखें नीप घल जाएगा अगर और देकी जाग वाठी तो बनानी है तो उस इस्तिती में हम पजार से तुला उआ लाते लिए घर में जाओ कम कम समान बनाते हैं तो हम अंदाज से लगाते तो मैंने अंदाज आपको बताया है अब यह बूद जाना चाहिए अब यह सूपा है जैनिस में घी और डाल दिया है और मीठा में उसे साथ से मिला है घीर के हमारा फीका है और देसर भी हमारा फीका है और देखें हमारा बेसर पुरा थल्वी की तरह होगे हैं अब हम इसे चलाते भी पखाना है यह हमारा हलका होने लगा है जैसे जैसे होने ही हमारा इसकी फिस्टीकिने स्कता मूती चली जाए है यह जैसे खिलने लगा है इसका मतलब हमारा घी बेसर भूनने के लिए तक है यह जादा बूरा में मिक्स करेंगे तो देखेंगे कितने घीर की और जबत अगर घीर की जबत पढ़ेंगी तो हम इसमें और कर देंगे अब इसन को थोड़ा सामें मिक्सी में दल दला कर देंगी तो ड्याइफूट पीचे है मैं इसमें डाल दूंगी सारी अब बेसन में भून गें और कलर भी अच्छा दें अब थोड़ा साम अब थोड़ा बहुत सम गर्मी का आना शुरू हो गया तो यह अध्याइब सब्सक्राइब होली के दिन हमारे ठंडाई जुरू बनती है और मटका कुल्फीजिक को बोलते हैं कुल्ण वाली वह जुरूर आती है घर में कांची बनती है तो मैं इसमें सौट ड़ी ताल और और यह जो कॉंड हम ने लिया है कि और आप घर में थोड़ा सा डाल रहा है तो कई बात नी और अगर आपके सखाने वाले हैं तो जाइंट के लड़के या यंग जनरेशन की है तो उनको कोंद कम से कम खिलाए जाए उससे वैसे तो बालू होता है सबको दिखते आते हैं कुछ और भुजुर्गों के लिए बनाया जाए जैंट्स की में तो कोई बात नहीं उनको जितना मुली गोंद खिलाए ये लेकिन न्यू जनरेश जनरेशन के जैन्स को गोंद कम खिलाए जाए तो दिखते आती हैं नहीं समझ में तो फिर कभी किसी वीडियो में में थोड़ा सा एक्स्प्लेइन कर दूंगे अब बेसन को इसमें डाल लेंगे अब इसको बेसन को बूरा को सबको मिक्स कर लेंगे अच्छी और अभी गरम है तो मैं कर्ची से ही बैट करूंगे अभी देखें लेक्सिंग होके ऐसे बन गया है यह ड्राइफ कर लिया मैंने अब इसका मतलब अबारा यह बाइंड हो जाएगा तो यह लड्डू असानी से अभी तो मेरा एक हाते दोलों हातों से हम इसके लड्डू बांक लेंगे इ इस तरीके से बाइंड वोधिया है जब विड little को लगाएंगे आपका लड्डू हमेशा फूटेगा इस और इस अंगली से आप अंग्ली से ऐसे वांड करते से हलबाई दो हातों से करते हैं यह देखे हमारा एक हाथ से लड्डू हमारा रेडी हो गया तो इस उड्री को न लगाए जब भी लगेगी आपका लट्डू हमेशा फूटेगा जो इसका बैलेंस है यह तीन उगलियों से और यह कंगुठे से ही बनता है कभी भी आप अलवायों को देखना यह अलग रहती है उसकी ठीक है न तो फ्रेंट लट्डू मेरे डेडी है बंद करके और इसमें देखें बारा लट्डू बंद गए है मेरे इस साइज के जो स्टैंडर्ड साइज मार्किट में आता है और जैसा कि मैंने गोंद का बताया है तो पेसंगी लट्डू में मैं डाल लेती हूं अगर कभी-कभी ऐसा है गर्मी में केवर बादामी डालती हूं जरूरी में कीट फू डाला जाया है मेरे पास थे तो चैड फू में की लेकिसें में सब कुछ बनाना संभब नहीं होता तो । डाइफ एक पनाती हूं और इस लिए वंच्रा कौन्त के निए बताया है तो उसके लिए या है कि जो ड़िफ एक लड़की और लड़के में होता है जिसके कारण पैचाने जाते हैं तो उसी से रिलेटेट प्रॉबलम्स वोसे में जैंट में जय कन जैसन में आ जाती है जो भी समस्याय आती हैं बहुत सी समस्याय होती है सबसे पहले समस्या तो है कि जो है कुछ जनरेशन में शिकायत होती है कि बच्चे नहीं हो रहे तो इस टाइब की प्रॉब्लम सा जाती है तो में प्रॉब्लम तो मेरी मा यहीं बताती थी मुझे तो यह प्रॉब्लम सबसे जाधा बताई गई है तो इसलिए मैं अपने घर में यह ध्यान रखती हूं लड्डू बनाने का और ओल्ड एज में तो मर्दी आपकी खाओ ना खाओ कोई फरक नहीं पड़ता है लेकिन यं मैंने आज यह आपको बहुत कहने की समझाने की एक लाइन में कहने की कोशिश ही है तो प्लीज उस लाइन को समझ जाना इतना ही काफी है इससे जाधा मेरे लिए संभब नहीं है तो जैसी भी रैसीपी आपको समझ में आए पनाईएगा और न्यू वियर्स लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए जब तक आप वीडियो को शेर नहीं करेंगे तब तक कोई वीडियो वारेल नहीं होती है और तब तक फुल सपोर्ट नहीं करेंगे तो तब तक वाच टाइम ही मिलता है और मोनो होने के बाद भी वाच टाइम की बहुत जरूरी होती ह तो थाइंस वर वाचिंग फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ